दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूं कंट्रोल्ड एक्सेस प्रोटोकॉल्स के बारे में। अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल है। यूनिवर्सिटी एग्जाम्स हो, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हो, वाइवा हो, रेगुलर बेसिस पे यहाँ से क्वेश्चन पूछते हैं। डिटेल में तीनों एस्पेक्ट पे बात करूंगा। सबसे पहले रिजर्वेशन पॉलिसी क्या होती है, उसके थ्रू कैसे शेयर्ड मीडियम को एक्सेस किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है। Then comes polling, बहुत इंपॉर्टेंट आइडिया है, सिर्फ इस सब्जेक्ट में नहीं है, फिलोसफी आइडिया अलग अलग जगह यूज किया जाता है। And then come token passing. इस टॉपिक के ऊपर ये फर्स्ट और लास्ट वीडियो होने वाली है। एक वीडियो देख लेंगे, पूरी क्लैरिटी आपको इस पूरे सेक्शन पे यानी कि controlled access protocol पे हो जाने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं रिजर्वेशन पॉलिसी से। तो सर, अगर रिजर्वेशन पॉलिसी को अच्छे से समझना है तो इंडियन रेलवे से अच्छा एग्जाम्पल क्या हो सकता है? मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं कि आप क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। बस एक बात जिस पर आपका ध्यान लाना चाहता हूँ वो क्या, दो स्टेप की प्रोसेस है। अगर आप एक जर्नी करना चाहते हैं तो पहले आप रिजर्वेशन करते हैं, स्टेप नंबर वन, और स्टेप नंबर टू आप ट्रेवल करते हैं। और अगेन आपको क्या बात ध्यान रखना है कि ये जो कंट्रोल्ड एक्सेस के तीनों आइडियाज हम पढ़ रहे हैं, जैसे हमने पहले रैंडम एक्सेस पढ़ा, आप कम या ज़्यादा कितना भी दिमाग लगाओ, क्या वहां पर कॉलिजन का चांस था क्या? Obviously there was a chance of collision, but controlled access के अंदर चाहे रिजर्वेशन पॉलिसी हो, आ, Token Passing हो या Polling हो, तीनों के तीनों के आइडिया के अंदर एक बात फिक्स है कि कॉलिजन का चांस जीरो है, जो कि ट्रेन में होता भी है। आप रिजर्वेशन करके जाओगे तो फिर आपको कोई परेशान नहीं करने वाला, वो बर्थ आपकी हो गई। अब ये काम हम एक शेयर्ड मीडियम में नेटवर्क्स में कैसे करते हैं कि एग्जाम्पल से समझाता हूँ। इमेजिन करिए कि एक शेयर्ड मीडियम हमारे पास है और इस एग्जाम्पल के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूँ। Station one, station two, station three, station four, station five, है ना। टोटल पांच स्टेशन यहाँ पर हैं जो इस मीडियम को शेयर कर रहे हैं। अब कौन किस टाइम पे ट्रैवल करेगा, इसकी एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, एक रिजर्वेशन होना चाहिए ताकि बाद में क्लैश ना हो। हम क्या करते हैं, हम अपने टोटल टाइम को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक पार्ट जिसमें रिजर्वेशन इंटरवल्स का टाइम होता है और दूसरा जिसमें डेटा ट्रांसमिशन का। एक रैंडम एग्जाम्पल लेके समझाता हूँ। मान लीजिए ये स्टार्टिंग के जो आपको स्लॉट्स नजर आ रहे हैं ना, ये टाइमिंग है किसके हिसाब से, ये बता रहा है किसका इंटरवल क्या है। फॉर एग्जाम्पल let me से, इसको आप किसी भी सीक्वेंस में सॉर्ट करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ग्यारह बज के ग्यारह बज के एक मिनट तक का टाइम पहले स्टेशन का है, ग्यारह बज के एक मिनट से दो मिनट तक का टाइम सेकंड स्टेशन का, similarly two to three, three to four and then four to five, ये पाँच मिनट हमारे हो गए। अब जिस भी स्टेशन को, ये पांचों को हमेशा स्लॉट मिलेगा अपना पाँच मिनट का। फॉर एग्जाम्पल आपको ट्रांसमिट करना नहीं करना, हम आपसे आके पूछेंगे ज़रूर। कैसे पूछेंगे, आप कैसे बताओगे? तो जब 11 बजे से ग्यारह बज के एक मिनट तक का समय होगा, अगर आप रिजर्वेशन करना चाहते हैं, रिजर्वेशन कौन करेगा, जो ट्रांसमिशन में इंटरेस्टेड होगा। अगर आप रिजर्वेशन करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको शेयर्ड मीडियम में वन लिख देना है, logic one, that is it. यानी कि हर किसी को ब्रॉडकास्ट कर देना है डेटा वन। जैसे ही कोई वन पड़ेगा इस स्लॉट में, हम सबको ये पहले से पता होगा कि ग्यारह बज के ग्यारह बज के एक मिनट तक का जो स्लॉट है वो स्टेशन वन का है। और अगर उस समय लॉजिक वन लाइन पर लिखा हुआ है, इसका मतलब स्टेशन वन ट्रांसमिशन करने में इंटरेस्टेड है। As simple as that. Similarly जो यहाँ पर नजर आ रहा है, ग्यारह बज के एक मिनट से ग्यारह बज के दो मिनट में मान लीजिए हमें पता है सबको कि एस टू का टाइम है और फिलहाल लाइन पे जीरो लिखा हुआ है जो कॉमन ट्रांसमिशन मीडियम है, इसका मतलब हमें समझ आ गया कि एस टू इंटरेस्टेड नहीं है। तो इसी तरह से पाँच मिनट के बाद इस एग्जाम्पल को अगर मैं देखूं तो मान लीजिए एस वन ने, एस थ्री ने और एस फोर ने, तीन स्टेशन ने तो वन वन लिखा, यानी कि वो इंटरेस्टेड है, बाकियों ने जीरो लिखा, इसका मतलब वो इंटरेस्टेड नहीं है। तो पहला स्लॉट कंप्लीट हो गया और सर एक पॉलिसी बन गई कि कौन कौन लोग ट्रांसमिट करने वाले। अब होगा क्या उसके बाद, मान लीजिए दूसरा टाइम है डेटा ट्रांसमिशन का पीरियड, इसमें again it is it depends on the implementation. Let me say कि मैंने 10-10 मिनट का स्लॉट दिया हुआ है, तो मैंने एक स्लॉट दिया। अब सबको पता है कि क्योंकि वन ने रिजर्वेशन किया और उसका नंबर पहले है, तो अगले 10 मिनट यानी कि ग्यारह पाँच पे प्रोसेस खत्म हुई, यही टाइम से लिखता हूँ, तो ग्यारह बज के पाँच मिनट से ग्यारह बज के पंद्रह मिनट तक कौन ट्रांसमिट करेगा, ए करेगा। अगला रिजर्वेशन किसका था, तीन नंबर का, तो फिर अगले दस मिनट किसके हुए, तो ग्यारह बज के पंद्रह मिनट से ग्यारह बज के ट्वेंटी फाइव पच्चीस मिनट तक कौन ट्रांसमिट करेगा, टी थ्री। और फाइनल रिजर्वेशन है फोर नंबर का, ग्यारह बज के पच्चीस मिनट से ग्यारह बज के थर्टी फाइव पैंतीस मिनट तक कौन ट्रांसमिट करेगा, स्टेशन फोर। और ये पूरी प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी। फिर से यही गेम चलेगा, जो अगले पाँच मिनट होंगे फिर उसमें सब अपना अपना रिजर्वेशन करेंगे और ट्रांसमिट करेंगे। ये पूरी पॉलिसी है सर। आइडिया बहुत सिंपल है, 90% ज़्यादा बोलूँगा जो पढ़ रहे हैं उनकी बात कर रहा हूँ, उनको मिसकंसेप्शन है इस पॉलिसी में, समझ नहीं आता ये पैकेट क्या और फोल्डर क्या, ड्रामा क्या है। तो पहला मैंने आपको बता दिया सेक्शन किसका, रिजर्वेशन टाइमलाइन है आपकी, जहां पर सबके पास स्लॉट फिक्स है, आपका नंबर आएगा ही आएगा। आपको ट्रांस अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो रिजर्वेशन करिए, वन लिख के, नहीं है तो जीरो लिख दीजिए। उसके बाद पहले से म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, ये 10-10 मिनट सबका फिक्स है, 10 मिनट आपको मिलेगा, ट्रांसमिट करो, उसके बाद अगले का नंबर, उसके बाद अगले का नंबर, और फिर यही पूरी पॉलिसी बस बार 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 रिपीट होती जाएगी। That is reservation. अब बात करते हैं Polling के बारे में। तो Polling जो प्रोटोकॉल है वो किस तरह से काम करता है, आप सोच रहे होंगे मैंने लोकसभा की यहाँ पे फोटो क्यों लगाई हुई है, मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ। देखो लोकसभा की प्रोसीडिंग आपने देखी होगी, पहली बात तो ये पी टू पी स्ट्रक्चर नहीं है, यहाँ पर जो हमारे स्पीकर हैं वो हमारे एडमिनिस्ट्रेटर है, वो एडमिन है, तो क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर है, तो एडमिन कंट्रोल करता है कौन आपस में कैसे बात करते हैं। आमतौर पे आप देखते हैं you know कि काफ़ी नोकझोंक हो जाती है, लड़ाई वाली भी सिचुएशन आ जाती है, तो यहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशंस बड़े स्ट्रिक्ट बनाए गए हैं कि लड़ाइयाँ ना हो। कैसे? मान लीजिए विपक्ष में कोई बैठा हुआ है, जो लोग आमतौर पर लेफ्ट हैंड साइड पे बैठते हैं, और उनको कोई सवाल पूछना है let me से रेल मिनिस्टर से जो इधर बैठे हैं, क्या ये डायरेक्ट रेल मिनिस्टर से बात कर सकते हैं? नहीं। तो ये क्या करते हैं, ये अपना क्वेश्चन स्पीकर को बोलते हैं कि मैडम या जो भी मैडम या सर what ever it is कि हमको ये क्वेश्चन पूछना है। देन स्पीकर वो क्वेश्चन कंसर्न मिनिस्टर को पूछते हैं, मिनिस्टर वो आंसर स्पीकर को देते हैं और स्पीकर वो रिप्लाई अब बता देते हैं सामने जिसने भी क्वेश्चन पूछा। हालांकि लोग सब आमने सामने बैठे हुए हैं, but nobody you know will address anybody directly. हर कोई एड्रेस किसको करेगा, स्पीकर को, सो that कोई प्रॉब्लम ना हो। कुछ इसी तरह का आइडिया हम Polling मैकेनिज्म में यूज करते हैं। समझाता हूं कैसे, दो ही तरह के आइडिया हैं, बहुत शानदार तरीके से बहुत सिंपल लैंग्वेज में समझाता हूं। देखो लॉजिक ये है, पहली बात कि यहाँ पर जो हमारा मीडियम है उसमें एक डिवाइस होगा जो बनेगा प्राइमरी और बाकी जितने भी होंगे वो सब होंगे सेकेंडरी। तो फिलहाल इस एग्जांपल में के स्क्रीनशॉट में क्या नजर आ रहा है कि एक शेयर्ड मीडियम है जिसमें दो तो सेकेंडरी डिवाइस हैं ए और बी, और एक हुआ हमारा primary device. Point number one. अब क्या फॉर एग्जाम्पल ए को बी से ट्रांसमिट करना है या बी को ए से ट्रांसमिशन करना है, किसी को भी इनिशिएट करने की परमिशन नहीं है। यहाँ पे बहुत हाई लेवल की अथॉरिटी है। अथॉरिटी कैसे मैं समझाता हूँ। मान लीजिए कि फॉर एग्जांपल प्राइमरी को डेटा ट्रांसमिट करना है, है ना, फॉर एग्जांपल वो किसी से कम्युनिकेट करना चाहता है, तो क्या आ, कोई भी डिवाइस डायरेक्टली बोल सकता है मेरे को डेटा चाहिए? नहीं। स्टेप नंबर वन, प्राइमरी क्या करेगा, जिससे भी बात करना चाहता है, फॉर एग्जाम्पल बी से बात करना चाहता है, तो प्राइमरी पहले एक बार देख लेगा यार बी रेडी भी है कि नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं ट्रांसमिट कर दूं और बी रेडी ना और वो डेटा डिस्कार्ड हो जाए, कुछ प्रॉब्लम हो, तो यहाँ देखिए इसको बोलते हैं सेलेक्ट फंक्शन। तो प्राइमरी सबसे पहले एक सेलेक्ट पैकेट भेजेगा किसके पास, बी के पास, बी को सेलेक्ट करने के लिए कि भाई मैंने तुम्हें सेलेक्ट किया है। और सेलेक्ट पैकेट का मतलब है बी को म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है पहले से कि प्राइमरी कोई डेटा ट्रांसमिट करना चाहता है, बी से पूछ रहा है मैंने तुम्हें सेलेक्ट किया, तुम रेडी हो क्या डेटा के लिए। तो बी ने फॉर एग्जांपल एक्नॉलेजमेंट दिया यस I am ready. अगर बी रेडी ना होता तो नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट दे सकता था। That is a very simple idea. जैसे ही एक्नॉलेजमेंट में मिला, अब प्राइमरी को पता लगा कि ठीक है यार बी रेडी है और वो एक्सेप्ट कर सकता है। तो यहाँ पर देखिए उसने स्टेप नंबर थ्री में डेटा जो भी वो ट्रांसमिट करना था बी तक पहुंचा, क्योंकि शेयर्ड मीडियम है, रास्ते में ट्रांसमिशन में एरर, चार समस्याएं हो सकती हैं, तो तुरंत यहाँ पर उसको एक्नॉलेजमेंट मिल गया कि हाँ ठीक है आपका डेटा आ गया है। तो ये आपने सीख लिया कि प्राइमरी को अगर किसी को डेटा ट्रांसमिट करना है तो कैसे करेंगे। इनिशिएट प्राइमरी करेगा, सेलेक्ट पैकेट पहले आपको भेजेगा, आप अगर एक्सेप्ट करने के लिए रेडी है तो एक्नॉलेज करेंगे, रेडी नहीं है तो मना कर दीजिएगा नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट भेज के, और अगर रेडी है तो थर्ड स्टेप में आपके पास डेटा आएगा, if everything is okay you give just acknowledgement, thing is done. दूसरा आइडिया, नहीं प्राइमरी को अगर डेटा भेजना तो ठीक है सर, उल्टा है, अगर बी को डेटा भेजना होगा ए को तो कैसे करना है, तो भी चुप बैठना है, हाथ भी नहीं उठाना, चुप बैठे रहना है, जब आपसे पूछा जाएगा तब जवाब दीजिएगा। तो देखिए होता क्या है, अब प्राइमरी रिवर्स मोड में प्राइमरी इनसे डेटा लेना चाह रहा है, तो प्राइमरी ने पहले ए को किया, अब इसको बोलते हैं पोल करना, सेलेक्ट करना, पोल करना। अब हम पोल कर रहे हैं, तो प्राइमरी ने ए से कम्युनिकेट किया और उसको पोल किया कि भाई तुमको कुछ डेटा भेजना है क्या, है तो बताओ। तो यहाँ देखिए ए ने नेक मतलब नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट, ए ने नेगेटिव एक्नॉलेजमेंट दे दिया कि नहीं नहीं सर मेरे को कोई डेटा नहीं भेजना, तो दैट इज ओके. अब फिर प्राइमरी राउंड रॉबिन हर किसी से पूछेगा। अब वो गया बी के पास, भाई बी तुमको पोल कर रहा हूँ, तुमको कोई डेटा भेजना है क्या? बोल रहा हाँ सर मेरे को डेटा भेजना है, बट फिर हाँ बोलेगा फिर डेटा बोलेगा, कोई मतलब थोड़ी है। तो डायरेक्टली उसने पोल किया हाँ डेटा भेजना, और बदले में डेटा ही भेज दिया। तो यहाँ पर तीन स्टेप में प्रोसेस कंप्लीट होगी, चार नहीं लगेंगे। And if everything is okay primary acknowledge करेगा, है ना। तो अगर मैं पूरा आइडिया कंक्लूड कर दूं, ध्यान से देखिएगा, तीन लोग हैं, ये एडमिनिस्ट्रेटर है, ये प्राइमरी है, ये दोनों सेकेंडरी हैं।
अगर ए से मान लीजिए बी को डेटा भेजना कैसे जाएगा? डायरेक्ट नहीं जाएगा। ए को इंतजार करना पड़ेगा उस समय का जब प्राइमरी पोल करे ए को। जब प्राइमरी ए को पोल करेगा तो ये अपना डेटा प्राइमरी तक पहुंचाएगा। फिर प्राइमरी सेलेक्ट फंक्शन का यूज करके बी को बताएगा मैंने तुमको सेलेक्ट किया, तुम रेडी हो तो ओके बोलो, मैं तुमको डेटा भेजता हूं। That is an understanding and that is how polling works और that is how shared medium में सारी चीज़ हम बिना कॉलिजन के हैंडल कर रहे होते हैं। अब दोस्तों बात करता हूँ Token Passing के बारे में। आप सोच रहे होंगे ये सर लिस्ट क्यों पढ़ाई, हम सिविक्स पढ़ रहे हैं या कुछ और पॉलिटी पढ़ रहे हैं। नहीं, मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल क्यों इस बात को कोट करता हूँ। देखिए Token Passing एक बहुत सिंपल आइडिया है जिसका लॉजिक ये है, डिफॉल्ट केस में शेयर्ड मीडियम है सर, किसी भी टाइम पे उस मीडियम का कौन एक्सेस करेगा, कौन उसका एडमिन होगा, ये डिसाइड हम करेंगे किसके पास टोकन है। तो टोकन एक वर्चुअल एंटिटी हमने बनाई हुई है और हर समय के साथ जिसके पास टोकन होगा वही सिस्टम का एडमिन होगा। जैसे मान लीजिए अगर हम इंडिया का एग्जांपल लें, इंडिया भी एक शेयर्ड मीडियम है, बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, कैसे हैंडल होगा? तो हमने एक सिस्टम बना रखा है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है जो इलेक्शन कराता है, उस इलेक्शन में जो जीतता है उसको एक टोकन देते हैं। तो टोकन एक एंटिटी है जो पाँच साल के लिए आपके पास रहेगी, आप अपने हिसाब से देश चलाएं, बाकी सारे लोग अपने हिसाब से काम करेंगे और उसके बाद फिर से इलेक्शन होगा, फिर से एक नया टोकन जनरेट होगा और जैसे ही टोकन शिफ्ट होगा फिर आपके पास अथॉरिटी नहीं रहेगी, फिर दूसरा आदमी काम कर रहा होगा। बेसिक आइडिया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये टोकन अब तक कितने लोगों के पास पास हो चुका है। सेम आइडिया मैं यहाँ पर बात करता हूँ नेटवर्क्स में। आपकी टोपोलॉजी क्या है, शेयर्ड मीडियम कैसे हैंडल कर रहे हैं, हमें कोई परवाह नहीं। बहुत सारे स्कूल्स में क्लास का आउट पास होते हैं ना टोकन, अगर आपको बाहर जाना है आपको आउट पास लेके जाना, कुछ वही वाला कंसेप्ट यहाँ पे है। तो मैं बोल रहा हूँ फिजिकल टोपोलॉजी आप कैसे बनाओ कोई फर्क नहीं पड़ता। मान लीजिए मैं एक सिंपल केस में राउंड रॉबिन की तरह चला सकता हूँ। तो मेरे पास फॉर एग्जाम्पल तीन स्टेशन है, S one, S two, S three, default case इतना ही है। Let me इसे मैंने बोल दिया कि पहले पाँच मिनट टोकन एस वन के पास रहेगा। अब एस वन जिससे चाहे कम्युनिकेट कर सकता है, पाँच मिनट के बाद ऑटोमेटिकली वो टोकन किसके पास पहुंचेगा, एस टू के पास। अब एस टू कम्युनिकेट कर सकता है, फिर वो टोकन एस थ्री के पास पहुंचेगा। क्लैश कॉलिजन कभी क्यों नहीं होगा, बिना टोकन के आप ट्रांसमिट नहीं कर सकते और टोकन सिर्फ एक है सर, तो एक से ज़्यादा लोग ट्रांसमिट करेंगे कैसे? एक बात समझिए, ये तीनों प्रोटोकॉल जो हैं, चाहे वो रिजर्वेशन है, चाहे वो Polling है या वो Token Passing है, इसमें मैं किसी में बहुत डिटेल में नहीं गया, टू बी ऑनेस्ट बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि डिटेल में हम जाते हैं प्रोटोकॉल में। टू बी वेरी ऑनेस्ट, यहाँ पर जो हमने डिस्कशन किया या आमतौर पे जो हम डिस्कस करते हैं सर, वो प्रोटोकॉल डिस्कस करते हैं या आइडिया डिस्कस करते हैं। प्रोटोकॉल के अंदर तो पूरी डिटेल्स होती है, हम आइडिया डिस्कस करते हैं। तो तीनों आइडियाज़ मैंने डिस्कस किए। अब जो प्रोटोकॉल इन आइडियाज़ को इस्तेमाल करेगा और एक्चुअली आगे लेके जाएगा, फिर उसमें सारी डिटेलिंग्स आप पढ़ सकते हो, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिटेलिंग आपको सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आ रही हो, चीज़ें अच्छी लग रही हो, तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए आने वाले टाइम में कौन कौन सी वीडियोज़ आपको चाहिए। मोर और लेस हम कोशिश कर रहे हैं रेगुलरली डेली कोई ना कोई वीडियो अपलोड करें। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you so much.